दोस्तों, rama steel tubes limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर इस समय खरीदारी दिख रही है और यहाँ पे दूसरी तरफ बाजार में गिरावट का माहौल है। तो यहाँ पे कुछ बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। rama steel tubes limited एक छोटी सी कंपनी है, लेकिन कंपनी के विजन बड़े हैं। कंपनी लगातार अपने बिजनेस को फैला रही है और नए नए सेक्टर में एंट्री कर रही है। ऐसे में क्या आने वाले इसमें rama steel कुछ कमाल कर सकता है? rama steel tubes limited जिसको बोनस का बादशाह हम कह सकते हैं, क्योंकि लगातार बोनस देने वाली कंपनी है। अब आप देख सकते हो कि स्टील सेक्टर में तो आने वाले इसमें सरकार ने भी कुछ बड़े फैसले ले लिए, लेकिन दूसरे और सेक्टर जिसमें rama steel tubes limited ने अपनी एंट्री की है, वहाँ से भी कुछ अपडेट निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार की बात करें, इस समय लगभग 12 बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex seventy eight thousand four hundred fifty eight के स्तर पर है, जहाँ पे 323 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है, यानी point four one percent down है बी एस ई सेंसेक्स। अब गौर करने वाली बात है कि बाजार में आज कुछ तेजी बनी इंट्राडे में, लगभग 100-150 पॉइंट की तेजी हम देख सकते हैं, लेकिन तेजी रह नहीं पा रही, ऊपर के लेवल से बिकवाली आ रही है और इस वजह से इस समय भी दबाव है। और नतीजा है कि rama steel tubes limited भी इस समय थोड़ा सा आपको दबाव में आता हुआ दिखाई देगा। वैसे स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई थी 13.45 पर, कल क्लोजिंग 13.32 के आसपास थी। इंट्राडे में 13.65 का हाई बना, लेकिन जो लो है वो 13.11 का है, यानी दोनों तरफ का माहौल बना। स्टॉक के अंदर इंट्राडे में गिरावट भी हुई और कुछ हमने तेजी भी देखी। इस समय स्टॉक 13.40 के आसपास ट्रेड करा है, 0.60% की तेजी देखने को मिल रही है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 13.11 इंट्राडे का लो है, लेकिन हाई 13.65, 52 वीक का लो इसका 9.90 का है, जो अभी 2 महीने 3 महीने पहले प्राइस थी। और 17.55 का इसका हाई है, जो अभी इसने ऑल टाइम हाई रिसेंटली बनाई थी, जब खबर निकल कर आई कि कंपनी ग्रीन एनर्जी और डिफेंस सेक्टर में एंट्री करने जा रही है। ऑल टाइम लो रेंज इसकी 21 पैसे के जो कोविड काल में आई थी। तो बहुत अच्छा प्रदर्शन वैसे तो किया स्टॉक ने। अब यहाँ पे देखो कि rama steel tubes limited ने अपनी रामा डिफेंस के नाम से सब्सिडीज कंपनी बना दी है। और कंपनी आप देखें तो import, export, manufacturing, assembles, supply, defence sector के इक्विपमेंट बनाएगी हर तरह के, और इसमें अब तेज़ी से अपने कारोबार को बढ़ाएगी, मिलिट्री और सिक्योरिटी हार्डवेयर्स वगैरह बनाएगी। तो अब आप देख सकते हो कि तैयारी हो चुकी है। 31 अगस्त 2024 को कंपनी बनाई गई थी और 2 सितंबर 2024 को देख सकते हो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की तरफ से इसको सर्टिफिकेट मिल चुका है। अब ये डिफेंस सेक्टर में अपने कारोबार को आगे बढ़ा पाएंगे। तो यहाँ पे जो सरकार ने अपना बड़ा फैसला किया है जिसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे 2023-24 में सरकार ने जो डिफेंस सेक्टर का जो प्रोडक्शन हमारा वो रिकॉर्ड हाई पे पहुंच चुका है। 1.27 लाख करोड़ का डिफेंस प्रोडक्शन हुआ है और ये एक माइलस्टोन अचीवमेंट है। दुनिया के 90 देशों में इस समय हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। मेक इन इंडिया के तहत जो प्रोग्राम चलाने की वजह से आज देख सकते हो कि हम आत्मनिर्भर भारत पूरी तरह से इंडिया एक्सपोर्ट के लिए तैयार हो चुका है डिफेंस सेक्टर के लिए, जो एक समय हम इम्पोर्टर थे। तो ये बहुत बड़ी एक जीत है इंडिया की और इस सेक्टर से संबंधित कंपनियों के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जिसमें rama steel tubes limited शामिल है, जो डिफेंस सेक्टर में अब कमाल करेगी। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो rama steel tubes limited अब ओनिक्स रिन्यूएबल के साथ में पार्टनरशिप कर चुकी है और ग्रीन एनर्जी सेक्टर में अब तेज़ी से अपने कारोबार को बढ़ाएगी, सोलर प्रोजेक्ट करेगी कंपनी, सोलर स्ट्रक्चर बनाएगी। तो ये देख सकते हो कि इससे संबंधित एक बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। सरकार ने 50 सोलर पार्क को मंजूरी दे दी है। करीब 37.5 गीगावाट की कैपेसिटी से आपको टच होते हुए दिखाई देगी और ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट भी आने वाले समय कंपनी के लिए तैयारी कर ली गई है। तो देख लो कि सातवीं जनरल असेंबली जो मीटिंग हुई है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, यानी आईएसए की, उसमें हमारे जो मिनिस्टर है रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर प्रहलाद जोशी, उन्होंने कहा है कि सरकार ने अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर ली है, करीब 50 सोलर पार्क बनाए जाएंगे। तो देख सकते हो इससे 37.5 गीगावाट की कैपेसिटी को पाया जाएगा। तो ये जो बड़ी एक पहल है जिसमें आप देख सकते हो कि कंपनी अब सोलर स्ट्रक्चर बनाने जा रही है, सोलर के लिए बहुत सारे पार्ट्स बनाएगी। तो rama steel tubes limited के लिए भी एक बहुत अच्छा मौका निकल के आ चुका है, जिस तरह से सरकार इस सेक्टर को प्रमोट कर रही है, क्योंकि सरकार ने अपनी तरफ से गोल सेट कर दिया है कि आने वाले समय में 2070 तक नेट जीरो कार्बन पॉलिसी में जाना है। तो इस सेक्टर से संबंधित कंपनियां कमाल करने ही वाली है और सरकार बहुत जल्द ग्रीन steel के ऊपर भी अब आप देखें तो एक मास्टर प्लान लेके आ रही है। जितनी steel कंपनियां वो भी ग्रीन steel के माध्यम से अपना प्रोडक्शन करेगी। तो ऐसे में अब आने वाले जो समय है वो काफ़ी शानदार होने जा रहा है। ऐसे में ये छोटी कंपनी धमाका कर सकती है। वैसे इसको हम bonus का बादशाह कह सकते हैं, क्योंकि लगातार bonus देने वाली कंपनी है। छोटी कंपनी होने के बावजूद भी लोगों को bonus देके इसने मालामाल किया है। अभी रिसेंटली जनवरी में ही टू वन के रेशो में इसने bonus दिया। इससे पहले अगर आप देखेंगे तो नवंबर अठारह दो हज़ार बाईस में भी इन्होंने bonus का ऐलान किया था फोर वन के रेशो में, और देखो इसकी जो रिकॉर्ड डेट थी वो छः जनवरी 2023 थी। तो 2023 में भी bonus दिया और 2024 में भी bonus दिया। लगातार दो साल कंपनी ने bonus दिया है। इससे पहले कंपनी ने सत्ताईस जनवरी 2016 को भी अगर आप देखें तो bonus का ऐलान किया था और ये इसकी जो रिकॉर्ड डेट थी वो 15 मार्च 2016 थी। तो अभी तक rama steel के इतिहास में तीन बार bonus मिल चुका है और रिसेंटली तेईस चौबीस दोनों बार bonus दिया है। और ऐसे में इस स्टॉक में एक तरह से ये बहुत बड़ा इसके लिए पॉइंट ट्रिगर है। वैसे अगर हम इसके रेटिंग देखें तो रेटिंग भी इस समय काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। rama steel tubes limited की इन्वेस्टमेंट रेटिंग अगर देखें, मास्टर रेटिंग आपको फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग दिखाई देगी, जो बहुत ही ज़बरदस्त है। इसकी ईपीएस स्ट्रेंथ बहुत कमज़ोर है, क्योंकि यहाँ पे फाइव स्टार में से मात्र दो स्टार ही रेटिंग के आ रहे हैं, लेकिन बायर डिमांड के मामले में स्टॉक कमाल कर रहा है। फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग यानी पूरी की पूरी रेटिंग मिल रही है। प्राइस स्ट्रेंथ कमज़ोर जरूर है, क्योंकि फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है, क्योंकि पिछले दिनों देखें स्टॉक नीचे आया है और बाजार की गिरावट का असर यहाँ पे देखने को मिला है।
ग्रुप रैंक के मामले में भी थोड़ा वीक है, यानी फाइव स्टार में से मात्र टू स्टार की रेटिंग है। ओवरऑल देखें तो इसकी रेटिंग अच्छी है और ऐसे में हम कह सकते हैं कि rama steel आने वाले समय बेहतर कर सकता है। वैसे कंपनी का रिजल्ट बहुत ही शानदार तरीके से बढ़ रहा है। देख सकते हो कि 2020 में कंपनी का रिवेन्यू 3.52 करोड़ के आसपास था, वो 2024 में 1046 करोड़ तक पहुंच गया है। यानी यहाँ पे रिवेन्यू दुगना नहीं बल्कि तीन गुना बढ़ा है। और जिस तरह से ये ग्राफ बढ़ रहा है, ये इशारा कर रहा है कि वाकई में इस कंपनी में दम है और आने वाले समय ये हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न देने की ताकत रखता है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो देख सकते हो कि 2020 में कंपनी को वन करोड़ का लॉस था, उसके बाद कंपनी लगातार प्रॉफिट में आ गई और पिछले दो तीन सालों से प्रॉफिट बढ़ ही रहा है। 2024 आते आते जो प्रॉफिट है कंपनी का वो 29 करोड़ तक पहुंच गया है। जो कंपनी 2020 में लॉस में थी उसको करीब 30 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट मिला। तो ये क्लियरली कह सकते हो कि जो बुरा वक्त का खत्म हो चुका है और कंपनी अब आने वाले समय कुछ बेहतर करता हुआ दिखाई दे सकती है। तो ये क्लियरली देख सकते हो कि rama steel tubes limited जो स्टील सेक्टर की एक, एक छोटी सी कंपनी है, लेकिन बिजनेस काफ़ी शानदार है और अब ग्रीन एनर्जी सेक्टर में एंट्री कर चुकी है, जो देश का फ्यूचर आने वाले समय ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण करने जा रही है सरकार सोलर और विंड के माध्यम से, और ये देश का नया फ्यूल होगा जो पेट्रोल डीजल की जगह लेगा। इससे संबंधित कंपनियों को इसका फ़ायदा जरूर होगा। साथ में डिफेंस सेक्टर के लिए सरकार इस समय पीएलआई स्कीम का लाभ भी दे रही है। ऐसे में ये एक स्टॉक कमाल कर सकता है। तो ये आप अपने हिसाब से निर्णय ले सकते हैं, अपनी रणनीति तय कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.